सो ये वीडियो होने वाली है Tomodachi Game की रिकैप, जहां पर मैं कवर करने वाला हूं एपिसोड 6 से लेकर 12 तक। लेकिन अगर बड़ी तुमने इसके पहले के एपिसोड नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहां तुम्हें लिंक मिल जाएगी। सो अभी तक हमने देखा कि टेंजी यहाँ पर पकड़ा जा चुका है। Yuuichi यहाँ पर यह बताता है कि उसने सावारागी के साथ मिलकर इस गेम को खेलने से पहले ही प्लानिंग कर ली थी एंड Yuuichi ने ये सेम बात कोकोरोगी को भी बता दी थी पहले ही, इसीलिए इस पूरे गेम में कोकोरोगी भी Yuuichi की मदद कर रही थी। और जो हमने देखा था कि कोकोरोगी और सावारागी आपस में लड़ रहे थे, एक्चुअली में ये लड़ाई नहीं कर रहे थे, ये लड़ने का बस नाटक करे जा रहे थे, जिससे कि ये लोग ट्रेटर का पता लगा पाए। इसी के साथ यहाँ पर Yuuichi ने सीबे, कोकोरोगी और सावारागी से कहा कि तुम लोग अपना नेम टैग मुझे दो एंड इन लोगों ने Yuuichi की बात बहुत आराम से मानी, जिससे कि Yuuichi को भरोसा हो गया कि इन तीनों में से तो यार कोई ट्रेटर हो नहीं सकता। जिसके बाद सारा का सारा डाउट जाता है टेंजी की तरफ और टेंजी एक्सपोज हो जाता है। एनीवेज अब यहाँ पर जो भी हो, सावारागी अभी भी सबसे आगे है। अब वो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेज पे जाए उससे पहले ही यहाँ पर Yuuichi मानाबू के कान में कुछ कहता है। Yuuichi उससे कहता है कि मैंने गेम खेलते समय एक झूठ कहा था। सो अब यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कि इस चीज की पनिशमेंट Yuuichi को मिलती है और अब Yuuichi सावारागी के आगे हो जाता है, यानी उसकी पोजीशन अभी नंबर वन पर है। इसके बाद Yuuichi सबसे ये कहता है कि एक्चुअली में Yuuichi ने एक मर्डर करा है और ये बात सुनने के बाद Yuuichi के दोस्त सुन के थोड़ा शॉक हो जाते हैं और उससे थोड़ी दूरी बना लेते हैं। वेल अब इसके आगे थोड़ा सा घिनौना सा काम होता है। टेंजी सबसे कहता है कि वो Yuuichi से प्यार करता है एंड इसके बाद वो Yuuichi को किस भी करता है एंड ये दोनों यहाँ पर साथ में ही कूद जाते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि ये दोनों एक साथ अगले राउंड में पहुंच चुके हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है Yuuichi का पास्ट, जहां पर वो पैसे गिन रहा होता है। Yuuichi को ऐसा करते हुए देखकर उसकी मम्मी उससे कहती है पैसों से ज्यादा फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट होते हैं। एंड तुम मुझे कमेंट करके बताओ कि क्या Yuuichi की मम्मी सही कह रही है, तुम्हें क्या लगता है? इसके बाद हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर Yuuichi और टेंजी एक गुफा में बंद होते हैं। यहाँ पर इन दोनों को इस गुफा के अंदर तीन दिन तक सर्वाइव करना है, वो भी बस एक पानी की बोतल के साथ। टेंजी यहाँ पर Yuuichi को बताता है कि उसने जो थोड़ी देर पहले Yuuichi के साथ हरकत करी वो ऐसा करना नहीं चाहता था, लेकिन उसे ऐसा करना पड़ा। Then इसके बाद वो एक्सप्लेन करता है कि उसने अपने दोस्तों को आखिरकार धोखा क्यों दिया। टेंजी बताता है कि जब वो जूनियर स्कूल में था तब उसने अपने दोस्तों के साथ मिलकर कुछ पैसे जमा करे थे। इसके बाद सावारागी भी उसी स्कूल को ज्वाइन करती है जिसके अंदर टेंजी पढ़ा करता था। अब यहाँ पर टेंजी के दोस्तों को भी सावारागी बहुत पसंद थी। एनीवेज अब यहाँ पर टेंजी के दोस्तों ने जो मिलकर उसके साथ पैसे जमा करे थे, उन पैसों से वो एक बिजनेस करना चाहते थे। इसी के साथ जो भी उस बिजनेस के अंदर सबसे ज्यादा पैसे बनाएगा वो बंदा उस कंपनी का सीईओ बनेगा और इसी के साथ ही साथ वो सावारागी को भी प्रपोज करेगा। लेकिन पता नहीं कैसे टेंजी और टेंजी के दोस्त किडनैप हो जाते हैं एंड अब यहाँ पर इन्हें खेलना पड़ता है Tomodachi Game, जिसके अंदर टेंजी हार जाता है और उसके ऊपर 20 मिलियन येन का डेब्ट चढ़ जाता है। अब जैसे ही टेंजी गेम खेल के वापस घर आता है, उसे ये बात पता चलती है कि उसके दोस्तों ने सावारागी के ऊपर वो सारे के सारे जमा किए हुए पैसे उड़ा दिए हैं। ये बातें पता चलने के बाद टेंजी अपने दोस्तों को माँ बहन की गाली देता है और इसके बाद वो अपने पापा को Tomodachi Game की सारी की सारी कहानी बता देता है। एंड जैसे ही टेंजी के फादर को ये बातें पता चलती है, टेंजी के फादर की कुछ दिनों बाद ही डेथ हो जाती है और उसी दिन से टेंजी को ये लगने लगा कि ये सारा का सारा किया कराया सावरागी का है। सो हाँ बड़ी यही रीजन था कि टेंजी ने अपने दोस्तों को धोखा दिया। एनीवेज अब यहाँ पर तीन दिन बीत चुके हैं, जिसके बाद शुरू होता है इनका नेक्स्ट गेम। मारो वो यहाँ पर एक्सप्लेन करता है कि ये गेम है हाइड एंड सीक गेम। इसी के साथ ही हमें यहाँ पे दिखने को मिलते हैं कुछ नए चेहरे। वेल ये सारे के सारे दोस्त होते हैं और इनके ग्रुप का नाम है ग्रुप के। यहाँ पर ये फ्रेंड्स ग्रुप बहुत बड़ा होता है इन दोनों से, इसीलिए Yuuichi और टेंजी को ये ऑफर मिलता है कि वो इस लड़की को अपने साथ खिला सकते हैं। वेल इसका नाम मारिया है एंड इन दोनों को नहीं पता कि ये Tomodachi Game के मैनेजमेंट से है। इसके बाद गेम के रूल्स डिसाइड होते हैं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि टेंजी के ग्रुप से जो छुपेगा वो है खुद टेंजी एंड जो बंदा ग्रुप के से छुपेगा वो है ये। इसके बाद टेंजी और Yuuichi मिलकर डिसाइड करते हैं कि किस जगह के अंदर छुपना है एंड वो फाइनली एक जगह का पता लगा लेते हैं। यहाँ पर Yuuichi टेंजी को कहता है तुम चिंता मत करो, मुझे भरोसा रखो, हम ये गेम जीत जाएंगे, लेकिन तुम्हें यहाँ पर छुपे रहना होगा। इसके बाद जैसे ही Yuuichi अपोनेंट टीम के हाइडर को ढूंढने जाता है तब वो दो दिनों तक टेंजी के पास ही नहीं आता, जिससे कि टेंजी की हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है, क्योंकि जो बंदा छुप रहा है वो कुछ खा और पी भी नहीं सकता। इसके बाद हमें पता चलता है कि Yuuichi और मारिया को अपोनेंट ग्रुप वालों ने पकड़ रखा है एंड अगर अभी यहाँ पर Yuuichi टेंजी के पास गया तो Yuuichi को फॉलो करके ये लोग टेंजी के पास पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पर अपोनेंट टीम का एक बंदा Yuuichi के फोन से टेंजी को कॉल लगाता है और वो टेंजी को कहता है कि Yuuichi तुम्हारे पास नहीं आने वाला, Yuuichi ने तुम्हें धोखा दिया है। अब इस बात को सुनने के बाद यहाँ पर टेंजी की फट जाती है, लेकिन वो तब भी डिसाइड करता है कि वो Yuuichi के ऊपर भरोसा रखेगा। इसके बाद हमें पता लगता है कि ग्रुप के जो है वो एक टीम की तरह काम करती है जिनका लीडर है ये बंदा। इसी के साथ इन लोगों की एक बास्केटबॉल टीम भी है। इसके बाद यहाँ पर शुरू होता है गेम का तीसरा दिन। टेंजी यहाँ पर बहुत ज्यादा खस्ता हालत में है और वो Yuuichi के बारे में ही सोच रहे हैं। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि Yuuichi ग्रुप के वालों से कहता है मैं अब तुम्हारा ग्रुप ज्वाइन कर रहा हूँ, जिस पर ग्रुप के के बंदे उससे कहते हैं कि हमें इस बारे में अपने लीडर से बात करनी होगी। उन लोगों की इस बात को सुनने के बाद Yuuichi उनसे कहता है अरे कैसे लोग हो तुम लोग, हर चीज के लिए तुम अपने लीडर के ऊपर डिपेंड रहते हो, मर्द बनो ना, खुद के डिसीजन लो। अब इस बात को सुनकर उस टीम का एक बंदा Yuuichi को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन इस गेम के रूल में ये भी है कि वॉयलेंस अलाउड नहीं है, इसलिए दूसरा बंदा इस बंदे को रोक लेता है। इसके बाद जैसे ही ये लोग अपने कैप्टन से इस बारे में बात करते हैं, उनका कैप्टन इन्हें साफ मना कर देता है। लेकिन इसी के साथ यहाँ पर एक कंडीशन भी है, अगर मारिया Yuuichi के साथ इन लोगों की टीम में आती है तो ये इन दोनों को एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन इस कंडीशन को एक्सेप्ट करने से Yuuichi मना कर देता है। इसके बाद हमें अगला सीन दिखाया जाता है जहाँ पर Yuuichi मारिया के साथ भाग जाता है, इसीलिए इन दोनों का पीछा करने के लिए के ग्रुप के दो बंदे भागते हैं। लेकिन ये देखते हुए Yuuichi मारिया को क्लिफ से धक्का दे देता है ताकि वो इन दोनों से ही बच के भाग पाए। जिसके बाद ठीक वैसा ही होता है, वो दोनों लड़के मारिया को बचाने में लग जाते हैं, जहाँ पर मौका देख के Yuuichi वहां से भाग जाता है। इसके बाद अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि Yuuichi खाना लेकर टेंजी के पास जाता है एंड फाइनली यहाँ पर Yuuichi को खाने के साथ देखकर टेंजी बहुत खुश हो जाता है। इसके बाद अगले सीन में मारिया इस बंदे को ये शो कर रही है कि वो इससे प्यार करती है, जिसे देखकर ये बंदा मारिया की फिक्र करने लग जाता है। अब क्योंकि यहाँ पर मारिया अभी भी इनके पास ही थी, इसलिए Yuuichi को वापस आना पड़ता है। अब यहाँ पर Yuuichi आ तो गया है, लेकिन इसी के साथ वो ऐसा शो कर रहा है कि वो मारिया को बुली कर रहा है। Yuuichi को ऐसा करते हुए देख के ग्रुप के का ये वाला बंदा गुस्सा होने लगता है। अब क्योंकि यहाँ पर अपोनेंट टीम के ऊपर वायलेंस दिखाना अलाउड नहीं है, तो यहाँ पर ये बंदा सोचता है कि ये Yuuichi की टीम को ज्वाइन कर लेगा एंड ऐसा करने के बाद ये Yuuichi को पेल पाएगा और मारिया को बचा भी पाएगा। लेकिन उस बंदे के टीम वाले उससे कहते हैं कि देखो यार ऐसा मत करो, कैप्टन को आने दो, उनसे पूछते हैं क्या करना है। बट ये चीज देखकर यहाँ पर Yuuichi मारिया को और भी ज्यादा बुली करने लगता है। अब यहाँ पर Yuuichi को ऐसा करता हुआ देखकर ये बंदा सहन नहीं कर पाता और वो Yuuichi की टीम को ज्वाइन कर लेता है। अब यहाँ पर ये बंदा Yuuichi की टीम में आ चुका है और ये सीधा Yuuichi को मारने के लिए उसके ऊपर कूदता है। बट Yuuichi इस बंदे के हमले को आराम से डॉज कर लेता है और उल्टा इसी को ही पकड़ के पेड़ से बांध देता है। Yuuichi का दिमाग यहाँ पे चलता है और वो मारिया की हेल्प से इस बंदे के थ्रू ये बात पता लगाना चाहता है कि इनकी टीम का हाइडर आखिर छुपा कहाँ है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर इस बंदे को भी नहीं पता कि इनका हाइडर आखिर छुपा कहाँ है। इसी के साथ हमें अगले सीन में ये बात पता लगती है कि असली कैप्टन ये नहीं है, असली कैप्टन ये लाल बाल वाला लड़का है। इसके बाद अगला सीन होता है अगले दिन का। ये बंदा मारिया से कहता है कि वो ये बात जानता है कि मारिया मैनेजमेंट से है। इसी के साथ ये बंदा मारिया को अपनी टीम में आने का ऑफर देता है। मारिया ठीक वैसा ही करती है और Yuuichi को धोखा देखकर इस बंदे की टीम ज्वाइन कर लेती है। अब यहाँ पर ये चीज देखकर Yuuichi बहुत ज्यादा शॉक हो जाता है और उसको ऐसा लगता है कि वो ये गेम हार चुका है। यहाँ पर दूसरी तरफ ये बंदा टेंजी का पता भी लगा लेता है। इसके बाद मानाबू सबको ये बताता है कि इस गेम का विनर कौन है एंड सरप्राइजिंगली यहाँ पर Yuuichi का ग्रुप जीत जाता है। अब यहाँ पर ऐसा इसलिए था क्योंकि गेम की स्टार्टिंग में ही हाइडर्स को एक सरेंडर बटन दिया गया था और अगर कोई भी हाइडर उस बटन को दबा देता है तो उसकी टीम हार जाएगी। इसका मतलब बडीज यहाँ पर यह हुआ कि टीम के के जूजो ने सबसे पहले सरेंडर कर लिया है। और ऐसा क्यों किया, इसके पीछे रीजन ये है कि गेम खत्म होने से पहले Yuuichi ने इसको कॉल लगाया था एंड Yuuichi ने यहाँ पर जिस बंदे को पेड़ से बांधा हुआ था उसको घूसे मारकर कॉल पर जूजो को उस बंदे की चीखें सुनाई, जिसे सुनकर जूजो को ऐसा लगा कि Yuuichi यहाँ पर इस बंदे को टॉर्चर कर रहा है। इसीलिए अपने दोस्त को बचाने के लिए जूजो ने यहाँ पर सरेंडर का बटन दबा दिया। वेल यहाँ पर Yuuichi जितना शो कर रहा था उतना उसने टॉर्चर करा नहीं था। वेल अब यहाँ पर Yuuichi की टीम जीत जाती है और बस थोड़ी देर के लिए इन लोगों को अपने घर जाने का मौका मिलता है। ये दोनों यहाँ पर सबसे पहले स्कूल जाते हैं, जहाँ पर इन्हें ये बात पता लगती है कि शिबे और सावारागी स्कूल में है ही नहीं। यहाँ पर कोकोरोगी होती है और कोकोरोगी उन दोनों को ये बताती है कि क्लास के बाकी स्टूडेंट इन तीनों को ही बहुत ज्यादा बुली कर रहे थे। अब यहाँ पर ये सारी बातें सुनने के बाद Yuuichi और टेंजी शिबे के घर जाते हैं, जहाँ पर उन्हें ये पता लगता है कि शिबे को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, क्योंकि शिबे के ऊपर ये एलिगेशन लगी हुई है कि उसने अपने पापा का काम तमाम कर दिया, मतलब समझ जाओ खत्म कर दिया उनको। अब शिबे ने यहाँ पर ये करा है नहीं, ये चीज़ अभी तक कंफर्म नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये कंफर्म जरूर है कि शिबे ने अपने फादर को Tomodachi Game के बारे में बताया था। इसके बाद अगला सीन बहुत अनएक्सपेक्टेड सा होता है। यहाँ पर Yuuichi कोकोरोगी के साथ अपनी दोस्ती तोड़ देता है। Yuuichi कोकोरोगी को ये कहता है कि तुम बस हमारे ऊपर सरदर्द हो और तुम एक बोझ से ज्यादा कुछ नहीं। अगले सीन में Yuuichi और टेंजी Yuuichi के घर में बैठे होते हैं एंड यहाँ पर Yuuichi को एक कॉल आता है। ये कॉल होता है मानाबू का मानाबू Yuuichi को कॉल पे ये बताता है कि उसने कोकोरोगी को किडनैप कर लिया है एंड अगर Yuuichi को कोकोरोगी को बचाना है तो Yuuichi को अकेले ही आना होगा। अब जैसे ही Yuuichi उस लोकेशन में पहुंचता है, Yuuichi को पता चलता है कि वो कॉल मानाबू का नहीं था। एक्चुअली में यहाँ पर Yuuichi को बहुत सारे गुंडे दिखाई देते हैं और ये बंदा उन सभी का लीडर होता है। ये बंदा Yuuichi से कहता है कि तुम्हें एक गेम खेलना होगा। पहला गेम होता है पंचिंग का, यहाँ पर कोकोरोगी को एक पंच मारा जाएगा, लेकिन अगर Yuuichi चाहता है कि कोकोरोगी पंच ना खाए तो Yuuichi को उसके बदले में तीन पंचेस खाने होंगे। एंड इसी के साथ यहाँ पर Yuuichi खुद को सेक्रीफाइस करता है और खुद ही तीन पंच खा लेता है। अगला गेम होता है नाखून निकालने का। इस गेम में कोकोरोगी का एक नाखून निकाला जाएगा, लेकिन अगर Yuuichi ये चाहता है कि कोकोरोगी का नाखून ना निकाला जाए तो इसके बदले में Yuuichi को पांच नाखून निकलवाने होंगे। एंड सच बता रहा हूँ बड़ी, ये तो सोचने में बड़ा घिनौना सा लग रहा है। एनीवेज यहाँ पर Yuuichi तैयार हो जाता है और अपने पांच नाखूनों को सेक्रीफाइस कर देता है। इन सब के बाद जो तीसरा गेम होता है वो सबसे वाहियात होता है, जहां पर Yuuichi को अपने हाथों में तीन बार चाकू मरवाना होगा। Yuuichi ठीक ऐसा ही करता है एंड इसके बाद ये गेम हो जाता है खत्म। इसके बाद कोकोरोगी Yuuichi की मरहम पट्टी करती है, जिसके बाद Yuuichi उससे कहता है जाने के लिए, लेकिन कोकोरोगी वहां से जाने से मना कर देती है और वहीं पे रुकती है। Yuuichi यहाँ पर इस बंदे को गेम खिलाने के लिए मैनिपुलेट करता है। इस गेम की कंडीशन ये होती है कि अगर Yuuichi जीता तो वो गैंग लीडर की पांच उंगलियों को काटेगा और अगर यहाँ पर गैंग लीडर जीता तो Yuuichi गैंग लीडर को 10 मिलियन येन देगा। और यहाँ पर गेम फाइनली स्टार्ट होता है जिसमें Yuuichi की जीत होती है। अब यहाँ पर वो गुंडा हार जाता है तो वो कहता है कि मैं उंगली उंगली दूंगा एंड वो अपने बंदों से कहता है कि इसको जाके पकड़ो। अब यहाँ पर उसके गुंडे कुछ करे, लेकिन उससे पहले ही यहाँ पर एक्चुअल Tomodachi Game के मेंबर्स आ जाते हैं और इन्हें बुलाया होता है टेंजी ने। अब यहाँ पर इतना ज्यादा खून का लॉस होने पर Yuuichi बेहोश हो जाता है और इसी के साथ ये गेम यहाँ पर खत्म होता है। अब यहाँ पर एक पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कोकोरोगी और टेंजी कोर्ट रूम में होते हैं एंड इनके सामने जज होता है मानाबू एंड यहाँ पर इन दोनों को ही शिवे को बचाना है। तो इसी के साथ बडीज यहाँ पर Tomodachi Game anime होता है खत्म। सो बडीज अब तुम दूसरी वीडियोस पे कमेंट मत करना कि यार Tomodachi Game लाओ, हाँ ये फाइनली ओवर हो चुका है। तुम मुझे बताओ कि तुम्हें Tomodachi Game anime कैसा लगा। वेल, अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दो और अगर तुम नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही अमेजिंग anime कंटेंट को देखने के लिए। वेल अब ये सीरीज तो खत्म हो चुकी है, लेकिन नई सीरीज शुरू होती है जो कि है टोक्यो रिवेंजर्स। और फटाफट से इस वीडियो के ऊपर क्लिक करो जो कि अभी तुम्हारे सामने आ रही है।